आप लो प्रेंट्स आयम से वर्दमान डगा भ्यान से सुनना सर इससे पहले मैंने आप लोगों का जितने भी सेपनेंबर वाले स्टूइंट है सूलीशन सी अप्लोड कर दिये ये पार्टे में अब कर Fragen आपको इम्कं पर कर दियूट से में चैप्स का अब पर काफी ट्रिक्य था टो थे जडा है पोइंट्स यहांपर बहुत ज़्यादा मैं प्रंफियूज किय था master स्टूडन को बहुत टीप में जाके पूच ह 확대력 चिक है तो टाइम देश नहीं करते हैं आपसे सिंपल एक रिक्वेस्ट है लाइक करना और क्रेंट को शेयर करना चिक है चलो तो लेट्स चार्ट सबसे पहले सर इंकम टाक्स का डिस्क्रिप्टिव कोशन देखो यहां पर अपन क्या करेंगे अपनी एप्रोच यह रहेगी कि अपन सब्सक्रिप्ट सेल करने स्चार्ट करते क्योंकि सेंप्रे अगर मैं इसको वोपन परके आपको tutaj यह वह बाद में and solve करेंगे देखो क्या बोलता है compute the total income and the text payable for the assessment ये मैंने हमीशा से सिखाया सब बड़े question में नीचे आके पहले पढ़ना चीह वो क्या बोल रहा है आपको total income और text payable निकालने बोला है for the assessment year 24-25 by Raman under default tax regime and optional tax regime as per the normal profession of tax मतलब दोनों के इसाफ से निकालने और कौन सा advantage यह यह आपको बताने रमन के लिए चीक है बैए आओ उपर पढ़ते हैं देखो Mr. Raman a resident age 62 years age हमीशा matter करती ही sir क्योंकि जब अपन normal scheme में tax निकालने जाएंगे तो यह हमाले काम क्यों होगी is engaged in the business of manufacture and sale of spare parts for the motorbike as a proprietor तो यह manufacturing का काम करता है sir and sale of spare parts and motorbike as a proprietor he prepared his accounts on mercantile basis यह हमारे बहुत काम का sir मैंने हम इशा से बुल है sir जब भी कभी यह लिखा रहे कि वह mercantile है या cash basis है उससे बहुत relevance होता है कही न कहीं यह करीवेंस आएगा नीचे this business is carried out on the ground floor of the two-story building commercial building owned by him तो ground floor में यह business कर रहा है चिक है बही और building के दो floor है चिक the wdb of the building is 8 lakh चिक है बही बिल्दिंग के wdb आपको दी हुई है sir 8 lakh है यह prepare is account on accrual basis चीक है तो यह अपना accounts accrual basis में prepare करता है चीक देस्ट में देस्टेट्मेंट अप्रोफिल लॉस फॉर एर एंडट थरी पस्मार्ट ट्वेड़िए फॉन नेट प्रॉफिट दिया हुए सब्सक्राइब करते हैं जितने information सपन को पता है उसके basis में लिखना स्टार्ट करते हैं एक चीज का याद रखना टू स्टूरेट कमर्शल बिल्डिंग है ठीक है जिसकी सब्सक्राइब करते हैं करना सॉल्फ या लिखेंगे सर हर स्टूरेंट जो है स्टार्टिंग में मैंने सिखाया था सर यह लिखके आएगा कम्प्यूटेशन ऑफ टोटल इंकम एंड टेक्स लाइबलिटी ऑफ मिस्टर रमन चीक है फॉर दास्टमेंट यह ऐसे करके लिखके आएगा अंडर सेक्ष अंडर नॉर्मल स्कीम एं वन वन फाइप यसी तो हम जो अभी कोश्टन सॉल करेंगे पहले नॉर्मल और उसके बात फिर वन वन फाइप यसी के साफ से कुछ एड्जिस्मेंट कर लेंगे चिक है चलो लेट स्टार्ट अंडर यार इसके बाद अपन क्या करेंगे अगर्टिकुलर्स हमें सबसे पहले जो मिल गई है वो पी जी बीपी की इंकम मिल गई है और जिसमें हमें सर नेट ट्रॉफिट मिल गया है नेट ट्रॉफिट जो हमें मिला है वो 925,000 का है सर चिक है उसके अलावा कहानी अब हमें आगे पढ़नी पढ़ेगी और पढ़के सॉल्ट करनी पढ़ेगी सर आफ्टर डिबिटिंग इन ट्रेटिंग दफॉलिंग आइटम से तो हमें देखना पढ़ेगा बट बिफोर टैक्सेशन और डेप्रिसेशन है याद रखना क्योंकि सर कह इंक्लूद 2,000 लेक फॉर्टी थाउसन बिंग एक्समेटर इंकरद ओन टू तो ताइवान फॉर अटेंडिंग बिजनस एंग्जिबिशन और मीटिंग विट वेंडर्स आउट विच फॉर्टी थाउसन इंकरद इन इंगें करिंसी और 2 लेक इन फॉर्टी थाइवान लेक फॉर्टी थाउसन तो लेके फॉर्टी थाउसन एंड़ेश का एसर चिक है उसमें से फोरड्र क्या एसर परस्नल यह बेसिकली आप देखोगी तो तेन में से फॉर तो फोरड़ेस के एक्सपेंश कितने आर रहे था है यहारे 96000 चिक है तो यह अपन को नहीं मिलेगा तो अपन इसको क्या करेंगे एड कर लेंगे यहां लिख लेता हूं मैं एड चिक तोड़ा सा गैब देता हूं और लिख लेता हूं लेस एड में पहला मिल गया है मुझे सार मैं पूरा पूरा नहीं लिख रहा हूं अभी शॉट पर लिखूंगो मैं नहीं तो और टाइम लग जाएगा चीक है उसके बाद देखो administrative expense include 9525 towards pay interest on delay on payment of GST जो है यह compensatory nature का इंट्रेस्ट होता तो यह अलाओ नहीं होता सरी इंट्रेस्ट अलाओ हो जाएगा इसके साथ कोई रिक्कत नहीं है अगला देखो general expense include a sum of 3,88,000 pay to a non-risk rate as a fee for technical services without deduction of TDS ओ हो non-risk rate को payment के section 40 बीच में आ गया और बुले सर आपने अगर TDS नहीं काटा है तो यह खर्चा नहीं मिलता तो इसको अपन क्या करते है एड कर लेते है general expense 3,88,000 जिक नेक्स आगे बढ़ते देखो fire insurance premium of 66,000 for the entire building remain unpaid till 3rd past month 2024 sir आपको यह ना देखो थोड़ा सा ध्यान दोगे तो अपन section 43B पढ़े but 43B में हमने कही fire insurance नहीं पढ़ा है तो sir यह वाला जो expense है इसमें कोई 43B का implication नहीं होने वाला but एक खास बात है sir आप ध्यान दो तो entire building जबके building में दो floor है sir एक ground floor एक first floor हम starting में पढ़े न sir कहां गया यह देखो ground floor था उसको वो commercial purpose के लिए commercial building owned by him ground floor है first floor है ठीक है ground floor की आपको WDVDV है जब business यह बोले ना business is carried on ground floor तो ground floor है जहां पर business हो रहा है तो आप बात ध्यान दो fire insurance premium का जो खर्चा है उसमें से दो पार्ट होने वारे sir ground floor and first floor sir ground floor जो है यह business purpose है चिक first floor जो है वो हमें देखना पड़ेगा first floor के बारे वे अभी तक तो कुछ नहीं मिला अभी तक तो कुछ नहीं मिला तो हमें first floor का तो देखना पड़ेगा तो ground floor जो business purpose के लिए वहां पर आपको 33,000 तो मिल जाएगा यह crystal clear है but first floor का कुछ बताया नहीं आगे ढूंते कुछ मिल जाएगा तो फिर decide करेंगे expenditure of 75,000 was paid to a scientific research association approved under section 35 out of 75,000 50,000 was utilized towards the purchase of land sir purchase of land यह तो add हो जाएगा sir इसको लिख लेते हैं scientific research 50,000 आपको याद हैने sir land का नहीं मिलता scientific research की case पे इसके बाद कहानी और आगे बढ़ती है चलो देखो he is let out first floor of this commercial building low भाई मिल गया first floor तो let out है sir let out property है और अकर let out property है तो अभी धर आओ sir fire insurance premium जो है let out property से related है तो यह expense नहीं मिलेगा जो आपने PL account में डाल के रखा है कैसे पता चला sir डाल के रखा है लिखा तो है sir after debiting 1000 first floor का डाला है जो की let out property है यह नहीं मिलेगा तो आप क्या करो fire insurance premium पहले लिख लो वही चौथा fire insurance premium 33,000 यह नहीं आएगा sir उसके बाद आगे बढ़ते हैं he let out first floor of commercial building to Mr. Amun on first April 2023 and receive a rent of 35,000 per month छीक है मतलब आपको IHP वाली बाते कर रहे sir into 12 करेंगे IHP की कहानिया करेंगे इस point पे check municipal taxes 20,000 relating to the building relating to the building पूरी building का municipal tax है ज्यान रखना sir business purpose के लिए भी यूज़ हुई है और let out property भी है we're paid equally by Mr. Raman and Mr. Amun तो sir Amun तो हो गया tenant Raman हो गया owner दोनों पे कर रहे equally पे कर रहे मतलब 10,000 rent receive where credited and municipal tax of 10,000 was debited to the profit and loss account जो 10,000 है वो relating to ground floor है ठीक है अच्छा अब यह आपर यह नहीं बता रहे है इस question में कि जो रमन है वो रमन ने किस मतलब जो 10,000 municipal tax pay किया है वो sir let out property वाला पे किया है कि sir क्या बोलते है जो building business purpose के लिए हो रही है उसके लिए पे किया है अब यह तो बताया नहीं question में बट यह इसने बताया है sir कि relating to ground floor है 10,000 वो उसने debit करके रखा है profit and loss account में तो sir ठीक है जो 10,000 debit करके रखा है profit and loss account में यह तो allow हो जाएगा क्योंकि ground floor वाला जो है वह आप business purpose के यूज कर रहा है कोई दिक्कत नहीं मिल जाएगा बट बात यह है हम यह assume करेंगे अब discussion में ऐसा तो कुछ बोल नहीं रहा है और clear भी नहीं कर रहा है तो हम और यहां निकालते है IHP की income IHP की income में sir rent received दिया हुआ है कर दिया हुआ है rent received 35,000 चीक है चलो rent received by 35,000 into 12 कर लो किता आएगा 35,000 into 12 4,020,000 municipal tax यहां पर लिग देता हूँ बट माइनस नहीं होगा ठीक है क्योंकि tenant पे किया तो 4,020,000 किया गया NAV माइनस 30% इसका 30% 126,000 सर अभी इत्ते में रुख जाता हूँ क्योंकि might be possible might be possible interest हो अभी तो पता नहीं सर जा तक पहुचे वहां तक interest तो नहीं दिखा तो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ती यह कहानी देखो he sold a piece of land for 44,00,000 चीक है he acquired the land for 40,00,000 चीक है 1st January को acquire किया और 12th April को बेज़ दिया क्या 24 months के अंदर बेज़ दिया yes sir तो यह short term capital gain है land के case में अब यह land के case में जो short term capital gain है तो यह gain जो हूँ है 4,00,000 का इसको इसने कहाँ पर credit कर दिया है profit and loss account में credit कर दिया है तो यह आना तो नहीं चीए sir तो अपन इसको क्या कर लेंगे पहला item less का मिल गया land का 4,00,000 यह समझा है sir आपको आगे बढ़ते हैं अच्छा हातो हात लिग गते हैं मैंने तरीका सिखाया था students को कि sir आप एक काम क्या करो तुरंट के तुरंट चीजों को ना साथ साथ नोट करते जाया करो sir capital gain में short term capital gain on land यह इसलिए यहां हातो हात में लिग दिया sir नहीं तो बाद में mistake हो जाएगी बाद में अपन भूल जाएंगे ठीक है और एक बात और भी है न सर हमें tax liability भी निकालना है तो short term capital gain भी इसलेंट पर तो वह भी काम का है न सर इसके बाद कहानी और आगे बढ़ती है मतलब यह ciai देना तो time pass था कोई मतलब ही नहीं था आगे ने कोई digital information mr. raman purchased raw material from paul industry a micro enterprises ठीक है मतलब micro enterprises है यह section 43 b amendment वाली बात है मैंने बोले था students commitment करके जाना for 49,000 on March 10, 2024 however the payment to paul industry was made on 5th April 2024 by check no return agreement अरे बापरे इनके बीच में return agreement ही नहीं है sir अगर return agreement नहीं है तो sir आपके पस time duration किता है sir 15 days का sir payment करने का तो 10th March 15 days मतलब 25th March तक payment हो जाना चाहिए था कब payment किया 5th March को तो practically यह वहला expense तो नहीं मिलेगा sir आपको ठीक है यह expense तो नहीं मिलेगा sir ठीक है उसके बाद आगे देखो another supplier काल इंडुस्ट्री स्मॉल enterprises with whom also no return agreement इसके साथ भी return agreement नहीं है existed for payment was made like 34,000 in cash for the purchase of raw material on 31st March 2024 ठीक है अब देखो इनके साथ return agreement क्या हुआ है return agreement हुए sir 31st March को और payment कब किया sir 5th April को क्या 15 days के अंदर payment की है yes 15 days के अंदर payment की है sir की cash में pay हुआ है और cash में pay हुआ है तो sir section 40a section 3 बीच में आ रहे था और वो बोलता है sir cash में कैसे कर रहे है उतना payment allowed ही नहीं करेंगे तो practically ये वाला भी expenditure allowed नहीं हुआ ये वाला भी expense allowed नहीं हुआ तो sir उसके बाद आगे देखो अगर ये दोनों खर्चे इसने debit किया होंगे तो ये दोनों खर्चे आपको क्या करना पड़ेगा add back करना पड़ेगा sir क्योंकि ये खर्चे allowed नहीं होंगे तो ये खर्चे अपन एड कर लेते हैं raw material लिखते हैं एक तो 49,000 प्लस एक है 1,35,000 35 भी है न 1,34 है स्वरी 1,34,000 चीक है तो ये कितना हो जाएगा sir 1,34,000 प्लस 49,000 ये 1,83,000 ये expense आपने debit क्या होगा ये expense आपको मिलेगा नहीं sir इसके बाद आगे देखो मिस्टर रमन acquired a registered trademark on 15 July 2023 for 2,00,000 चीक है मिस्टर रमन started using the trademark for his business on 15 January sir put to use 15 January को हुए तो trademark में depreciation 25% और उसका भी 50% मिलेगा reason ये sir January में put to use है तो 2,00,000 का 25% 50,000 और 50,000 का भी 50% 25,000 तो अपन लिक लेते ना depreciation on trademark 25,000 चीक है अगला देखो अगला Mr. Raman bought a car for personal purpose on 12th April 2020 for 5,000 he started using the car for business purpose sir ये तो institute मार्ट के basis में ही point डाल दिये sir तो हम बोलते तो sir car की जो market value से में कोई मतलम नहीं car की value किती 5,000 इसका 15% depreciation निकाला पड़ेगा 81,000 तो depreciation on car 81,000 depreciation on car 81,000 इसके बाद कहानी और आगे बढ़ती है देखो ये इंकर 2,50,000 on the purchase of new machinery नहीं machinery purchase क्या है to be used for the production of spare parts for the motorbikes on 15th May 2023 अगर यादो तो आपको मैंने आपको बताया था sir 30% manufacturing का काम करता है तो manufacturing का काम करता है तो sir ये normal depreciation भी claim कर सकता है additional भी claim कर सकता है तो sir 2,50 अच्छा यही एक point है जहाँ पर 115 BAC में difference आने वाला है क्योंकि 115 BAC में आपको additional depreciation नहीं मिलने वाला है तो sir 2,50,000 तो normal हो गया 15 additional हो गया 20 तो उन्हों को add किया तो आगया 35% into 35% 87,500 आ रहा है depreciation on depreciation on machine 87,500 चिक है उसके बाद कहानी और आगे बढ़ती है कहानी आगे बढ़ती है तो इसने पला sir E.S. paid a tuition fees of 25,000 for the education office daughter to a college तो यह तो deduction वाली बात हो गई अब यह सब चीज़ है अगर deduction है तो 115 BAC में तो मिलना ही नहीं है sir normal में मिल दाएगा 115 BAC में नहीं मिलेगा जया रखना ठीक है तो अभी तो ले ले लेते हैं यह short term capital gain हो गया इसके बाद आप लिख लो यहाँ पर gross total income minus call or deduction एक मिल गई ATC ATC की कित्ती थी 25,000 ना किती हाँ 25,000 इसको भी पढ़ी लेते हैं during the year Mr. Raman has incurred a 9500 in cash for the preventive health check-up where 5000 for himself 4500 for his parents who were super senior citizen तो sir दोनों का मिला के 5000 मिलता है sir और वो भी ATD में कहानी है sir तो ATC की 25 और ATD की 5000 ATC की 25 ATD की 5000 चिक है आगे बढ़ते हैं उसके बाद donation paid to a registered political party by way of check sir check में दिया THANK YOU sir GGB क्यों नहीं आया GGB company के लिए होता है C individual के लिए होता है तो यह मिल जाएगा 20,000 AT GGC 20,000 एक और page add कर ही लेते हैं क्योंकि हमें लगेगा यह आगया तो इसके बाद आपके आजाएगी total income इसके बाद कोई point और बचा तो नहीं है हमने सब point का treatment क्या कर लिया है एक point और है जो यह building माला point है क्योंकि इस commercial building में देखो न सर WDV दी हुई है which is 8 lakh तो जो ground floor है वो ground floor को वो business purpose के लिए use करता था first floor को तो let out किया था तो सर ground floor जो business purpose के लिए use करता था उस पे भी तो depreciation ले लोगे न सर building पे तो 8 lakh का depreciation ले ओगे सर 10% तो यह एक point और बच किया यहां लिख लेगता है depreciation on building चीक है 8 lakh का 10% 80,000 चीक है इसके अलावा मेरे इसाब से कोई चीत बची नहीं है हमने सब treatment कर लिया है अब देखते हैं finally incomes केतनी आ रही है प्लस माइनस करके इसको थोड़ा चोटा करते हैं और करते हैं चलो 9 lakh 25,000 आप भी प्लस माइनस करो और चेक कर लो प्लस 3 lakh 88,000 प्लस 50,000 प्लस 33,000 प्लस 1 lakh 83,000 माइनस 4 lakh माइनस 25,000 माइनस 81,000 माइनस 87,500 माइनस 80,000 तो यह आरह सर 100,000 00 यहां की PGP की इंकम होई ठीक है IHP की भी इंट्रेस तो कहीं मिला ही नहीं सर IHP की भी इंकम निकाल लेते है 4 lakh 20,000 माइनस 26,000 तो यह रह सर 2 lakh 94,000 चिक है उसके बाद सर शॉट टर्म कैपिटल गेन यह तो इतना ही है सर 4 lakh कही है चिक यह 4 lakh का शॉट टर्म कैपिटल गेन अब अपन सर ग्रॉट टोतल इंकम निकाल लेते है तो यह आहा रहे सर ग्रॉट टोटल इंकम 16 9 9 5,000 यह इसकी ग्रॉट टोटल इंकम निकाल लेते सर तोटल इंकम निकाल लेते हैं तोटल इंकम में सर पहले डिड़क्शन मैनस कर लो यह 50,000 की डिड़क्शन है तो इसमें मैनस कर लो 50,000 तो यह रहे सर 1,6,4,5,5,0 सर यह जो टोटल इंकम है यह मेरे साब से कुछ एजम्शन के कारण आंसर वेरीक कर सकता है यह आपकी टोटल इंकम निकली एस पर नॉर्मल प्रोविशन तो नॉर्मल प्रोविशन के साब से टेक्स लाइबलीटी भी निकाल लेते हैं शॉट टम क्यापिटल गेने तो 30% है तो सर इतना कोई फरक पड़ेगा नहीं इसकी एज एज 62 यह ती इससे बहुत फरक पड़ता है सर शार्टिंग में बोला ना सर इसकी एज 62 यह से तो इससे तो टैक्स निकालना है उसमें फरक पड़ेगा अगर एज 62 यह से तो सर 10 लेक तक तो फिक्स है यह 1,10,000 आएगा और उसके उपर बैलेंस में निकाल लेते है सर बैलेंस पे 30% होता है 30% के साब से कितना आएगा 164 5500-10 लेक उसके पर बैलेंस पे 30% 193650 तो यह टोटल एट का लेते है प्लस 1,10,000 तो यह आरा सर 303650 प्लस 4% प्लस 4% तो यह आजाएगा सर 315796 जिसको आप राउंट फिगर करके 3157,000 यह एज पर नॉर्मल प्रोपिशन आया अब अगर 115 BAC के साब से है तो कुछ चेंज़ेंस है सर 115 BAC जब 115 BAC की कहान ही आईगी तो मैं कुछ चेंजेस करूँगा एक काम करते है ग्रॉस टोटल इंकम से ही लेते है क्योंकि डिदक्शन तो एलाउड नहीं है ग्रॉस टोटल इंकम किती थी 169 5500 इसमें प्लस कर लो सर एडिशनल डेप्रिसेशन क्योंकि एडिशनल डेप्रिसेशन नहीं मिलता है किस में निकालेते हैं पान प्लांट एंट में निकालेते हैं एडिशनल डेप्रिसेशन 20 परसेंट तो 2,50,000 का 20 किता होते हैं 50,000 एडिशनल डेप्रिसेशन 50,000 एड कर दिया उसके बाद ग्रॉस टोटल इंकम यह डिदक्शन तो 1-1-5 बीसी मिलती नहीं है और कुछ चेंज और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ नहीं और कोई चेंज नहीं है तो टोटल इंकम इसकी देख लेते हैं 1-6-9-5-5-0 50,000 यहारा सर 1-7-4-5-5-0 इसमें आप अनने बोला ता सर 15,000 पर फिक्स्ट है सर कि 1,50,000 टेक्स आएगा बैलेंस में निकालना पड़ता है सर तो इसमें 15,000 लेक्स हटा दो बैलेंस का 30% कर लो तो यहार है 7,3,6,5,0 प्लस कर लिया वन लेक्स तो यहार रहेगा डबल 2,3,6,5,0 प्लस चार परसेंट कर लेते हैं प्लस चार परसेंट यहार रहेगा 2,3,2,5,9,6 है आप इसको राउंड फिगर कर सकते हो ठीक है तो यह इसका टेक्स आ रहे है अब आप से पूछा था दोनों में विचेवर इ होगा 115 BAC समझ आया बैटा दिमार पर माइट भी पॉसिबल इन केस किसी स्टूरेंट का आंसर वेरी कर सकता है इधर उदर हो सकता है कुछ एजम्शन के कारण इधर उदर हो सकता है सर बाकी तो मेरे इसाफ से ऐस सच यह आंसर बाकी इंस्टिट्यूट का जो सर्डिस्टर आएगा वह अपन देख लेंगे अब चलते नेक्स कोश्टिन में आ जो सर यह अपना नेक्स कोश्टिन कोश्टिन नमबर 2-2 ए है पहले इसके लिए नीचे आके कोश्टिन पढ़ते है ज्यान दो नीचे क्या बोलते कोश्टिन में इस हच्छा दूनों का रसीदेंश मदान ठीक है for the assessment year 24 25 assuming yes opted out of the default taxes मतलब normal scheme में चल रहा है and the value of one usg dollar may be taken as 70 मतलब कुछ न कुछ इधर उधर की income भी है जो ये बात है कर रहा है ठीक है देखो उपर question में क्या बोलता है question में बोल रहा है देखो Mr. Madan a citizen of india and a karta of an hf is employed in the pcs private limited he is drawing a monthly salary of 65,500 in india ठीक है on 1st June 2023 he purchased one residential house property in Mumbai for 18 lakh in his individual capacity the market value of the property is 32 lakh and the stamp duty value is 23 lakh so market value से मुझे तो कोई मतलब नहीं stamp duty value से मिनका मतलब है sir हम क्या करते है sale consideration plus 10 percent add करते है तो sale consideration कितना था sir 18 lakh plus 10 percent add किया तो यह आ जाएगा sir 1.98 मतलब 19 lakh 80,000 अब stamp duty value लिखते है sir 23 lakh क्या इसके बीट में fall कर रहे है नहीं sir stamp duty value इससे जादा है sir तो यह जो stamp duty value है क्या यहीं मेरा sale consideration हो जाएगा yes यहीं मेरा sale consideration होता है तो इस case में यह जो 23 lakh है stamp duty value यह मेरा sale consideration तो यह जो 18 और 23 के बीच का difference है यह मेरा IUS में taxable हो जाएगा क्योंकि मैं recipient हूँ मैं recipient हूँ तो section 56 मेरे हाथ में IUS में taxable हो जाएगा sir 5 lakh आई बात समझ यह पहला चीज़ समझा है तो इसकी एक income तो पता चल गई 5 lakh चेक है और add कर लेंगे on 31 अगस 2023 he was transferred to the branch office of the PCS in USA तो अगस्त में transfer हुआ इसकी salary in India 65,500 तो sir 65,500 अप्रेल में जून जुलाई अगस्त पांच में इंटो 5 32 75 00-50,000 standard deduction कर लेना चीक है आँ आगे आगे कहानी चीक है एनी left India on September 1 2023 तो sir सेप्टेंबर में यह चले गया इंडिया से तो एप्रेल के हो गए 30 में के 31 जून के 30 प्लस जुलाई के 31 अगस्त के 31 कितने दिन हो गए sir 30 प्लस 31 प्लस 30 प्लस 31 प्लस 31 यह आ रहा है 153 चीक है यह तो 153 days इंडिया में sir अगर employment purpose के लिए जाते तो 182 देखा जाता है तो यह तो नॉन रेसिदेंट हो जाएगा बट आगे पढ़ लेता ही इंडिया में है क्या और कभी भी अगर आगे इंडिया में होगा और उसको मिला कि अगर यह 182 से रादा चले गया तो फिर बात अलग हो जाएगी the overseas branch paid him a salary of 2500 per month in USA तो USA में उसको 2500 मिलता है अब इसकी टेक्सिबिलिटी इस पे डिपेंड करती है तो फिर किसका डिचेश्य मुल्सक्त साबस्टी अगर्ध ता क्व५ से titled एंडिया में था ordinary और not ordinary देखना पड़ेगा he had also gone out of India for 99 days and 2-0-1 days during the previous year 22-23 and 21-22 he had never gone out of India prior to that इससे पहले ये इंडिया से बाहर गया ही नहीं है तो sir जब अपने हुआ के लिए ordinary और not ordinary देखते तो 10 में से 9 साल non-resident रहना चाहिए ये तो obviously sir अराम से आप पिछले 10 साल देखोगे previous year को छोड़के तो उसमें अराम से ये इंडिया में 2 साल से ज़्यादा resident है तो क्या ये ordinary resident हो जाएगा हुए ये sir resident plus ordinary resident he visited इंडिया from 1st January 2024 to 15 January 2024 for training on a project and receive 15 days salary in India as per his Indian monthly salary before being transferred अच्छा तो ये आ गया है इंडिया में कितने दिन के लिए sir 1st January को आया 15 January तक ये sir और 15 days यहीं पर इंडिया में था तो sir अगर आप 15 16 days इसमें add भी कर लोगे तो कोई फरक तो पढ़ना नहीं है sir obviously बात है 15 days add भी कर दिए तो भी 182 से कम है तो sir mister अच्छा मदान क्या हो जाएगा non resident crystal clear और sir जब वो 15 दिन आया तो उसको salary कितनी मिली 15 days की salary मिल जाती है जो उसको इंडिया purpose के लिए थी तो आप ये जो आप निकाले हो इसमें प्लस कर लो 65500 15 days मतलब divided by 2 कर दो तो यह आ जाएगा sir 32750 अब इसका total कितना हो जाएगा sir 32750 प्लस 50000 माइनस 50 ताउसेंच प्लस 32750 यहार है sir 810250 कितना आ रहा है sir इसकी income क्योंकि यह non resident है sir आरी बात समझ और एक चीज़ हान बाकी तो सब अपन कर लिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बाकी अपन सब कर लिए ठीक है यह समझ आया sir आपको मेरे को लगता है अच्छाई को और पॉइंट भी नीचे यह देखो मिस्टर राजिग वन ओफ इस फ्रेंड गिप्टेड ही में स्ट्रॉप्चर इन इंडिया और अगस्टें 2023 दा मार्केट वाल्यू अरे sir यह तो exempt है सर क्यों 50,000 से कम है इसलिए exempt है हमने जो अपन निकाला वही final है sir इसकी residential status और gross total income आई बात समझ clear हुआ जो US वाला है वो taxable नहीं होगा क्योंकि non resident है यह crystal clear हुआ सबको मेरे इसाब से sir question में content बहुत जादा है as compared जो institute में इसको चार माक्स का पूछा है यह question चार माक्स के लायक तो नहीं है sir बहुत जादा content इसमें चीक है आओ next question देखते है देखो question क्या बलता है ठीक है answer the following देखो पहले तो नीचे question पढ़ लेता है what are the tax obligation in the and so PQR and company on the assumption on the that the accounts of the firms are audited under section 44 AB of the income tax act 1961 मतलब TDS वाले question है sir चिक है और मैंने बोला था students को TDS अच्छे से पढ़के राना PQR and a company proprietor form of the yogi paid an amount of 30,500 to Mr. Amit a resident individual age 45 years on 1st June 2023 towards fees for professional services so 30,000 से उपर में क्या TDS को obligation होता है yes subsequently another payment of 60,000 was due to Mr. Amit on 30 June 2024 tax was not deducted from both the transactions दोनों में TDS कटना चीए था but TDS नहीं काटा है Mr. Amit has filed his return of income for the assessment year 24-25 on 2nd May 2024 अच्छा Mr. Amit सामने वाला person ने जिसको payment किया गया उसने return file किया है और उस return में सरी professional fees को दिखा है और उसमें जो tax बनता है वो भी pay कर दिया है तो आप से tax obligation पूछ रहा है practically tax obligation यह था कि आपको TDS काटना चीए था वो section 194J में but अगर आप भूल दे और सामने वाले ने TDS काटा और government को जबा कर दिया उसमे tax तो होता ही है कि simple सी बात है सर कोई दिकत नहीं government बोलती है उसके इसमें आपको PGP में वो expense अलाव हो जाता है बट बात यह है कि इस question में TDS काट कब देना चीए था सर first June को और pay कर देना चीए था और सर यह 60,000 भी सर 30 January को काट देना चीए था सर बट TDS कटा कब है सर में 2024 में तो अगर आप एक बात ध्यान दो तो सर आप क्या TDS काटने में लेट हो गए हो यह सर TDS कटने और payment करने में लेट हो गया है तो उस case में सरकार बोलती इसके बीच जो difference है वो interest की कहानी आ जाएगी और interest कितना होगा सर 1% पर मन्त और पार्ट दे रहो है अब tax obligation बोले है तो tax obligation में मेरे खाल से student से वो शायद interest की बाते नहीं जानना चाहता हो बट student को एक चोट असा note देके यह तो बता देना चाहिए कि यहां पर interest के obligation की बात है सर ठीक है आगे देखो पास्टेच लिमिटेड इस इंडियन कार मनिफेक्ट्ट्र दूरिंग फाइनिश्यल 2324 इस ओल और इस सोल कार्स फोर 150 लाक टो रेस LLP डिस्रिब्यूटर मैनिफेक्ट्ट्र ने डिस्रिब्यूटर को कार सेल की है तो अगर आप ध्यान दो तो TCS की तो बात ही नहीं आ सकती क्योंकि मैनिफेक्ट्र और डिस्रिब्यूटर के बीच की बाते हैं वेड़ सेल प्राइज से कम है वैसे बात खतम हो गई अब आपको यह क्यो बता रहे हैं पता है सर देखो TCS तो उसने खुद बोल दिया यह TCS का उब्लिकेशन ही नहीं बट अग अगर तर्णोवर की बात करो तो तर्णोवर देखो फास्टेस जो है जो सेलर है उसका तर्णोवर देखो 15 करोड अच्छा बायर का टर्णोवर भी 80 करोड है ओ माई गॉड तो 194 क्यो भी अप्लिकेबल नहीं हो पाएगा क्योंकि सर बायर का टर्णोवर 8 करोड है अब बात यह अगर 194 क्यो अप्लिकेबल नहीं होगा तो 206C1H वाली पिक्चर में आएगी सर क्योंकि उसकेस में फिर सेलर का टर्णोवर एक्सीट कर रहे है तो सेलर का टर्णोवर एक्सीट कर रहे है 10 करोड से तो उसकेस में TCS वाला उब्लिकेशन आजाएगा और TCS वाला उब्लिकेशन आएगा तो फिर 0.1% आपको TCS काटना पड़ेगा सर 50 लेक से एकसीडिंग में तो मतलब 150 लेक है उसमें 58 आदेना और उसके उपर जितना भी रहेगा उसको 0.1% आप TCS काटेंगे अच्छा कोश्चन सर बहुत प्यारा कोश्चन तीन सेक्षन एक साथ कवर कर दिया सर पहले तो सर जो का मोटर कार वाला TCS वाला सेक्षन वाला आप्लिकेबल ही नहीं होगा फिर 194 क्यों भी आप्लिकेबल नहीं हो पाएगा क्योंकि सर इसकेस म क्योंकि सर सेलर का टनोर एक सीट कर रहा है अच्छा कुश्चन था एक स्टूडेंट के दिमाग में इतनी सारी बात है एक्जाम टाइम में थोड़ा सा मुश्किल है कुश्चन मेरे को अच्छा लगा ठीक है आओ नेक्स कुश्चन देखो देखो कुश्चन नमर 3 देखो क्या बोलता है ये कुश्चन तो सालरी का लग रहा है नीची आगे पढ़ते हैं यूर रिक्वाइड तो कंप्यूट थे टेक्सिबल सालरी इंकम अप मिस्टर राधी फॉर असस्समेंट यह ट्वर टेफॉर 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 ट आउट अप देफॉर टेफॉर टांट बज़ गया नहीं तो 115 BAC के साफ से महनत करने पड़ती सरे एट कर लेते हैं क्योंकि सालरी है मतलब कुश्चन मनाने में मैंनत लगती सर पर्टिक्लर गिवन बिलो आर और अफ राधे इंकम एच 47 years posted in a private company in Delhi for the previous year 2324 बेसिक सालरी दी मैं यहाँ पर पूरा नहीं लिख रहा हूँ बट आप लिखे होंगे exam में income from salary of Mr. Radhe दिस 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 आपने वो सब लिखा होगा अभी तो मैं आपके साथ question solve करता हूँ अरे यार यह क्या हो रहा है यहाँ एक straight line यहाँ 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 आएगा particulars रुपए रुपए ठीक है चलो basic salary तो हमें मिल गया question में आओ उपर पढ़ते हैं basic salary 35,000 per month till January 31st 2024 and 40,000 per month from Feb 2024 तो Feb और March में इसकी salary 40,000 हो गई और January तक इसकी salary 35,000 तो इसको अपन ऐसे करेंगे साथ 35,000 into 10 plus 40,000 into 2 तो यह कितना आजाएगा सर 35,000 into 10 40,000 into 2 plus 3,50000 यह आजाएगा सर 4,30000 यह इसकी basic salary यह देखते सर उपर question में दिया हुए यह दिया हुए 30% of basic salary और उसमें भी यह दिया हुए सर 54% of the DA forming part of the retirement benefit यह काम आने वाला है सर तो DA 30% of basic salary इसका 30% 1,29,000 यह DA आगया उसके बाद है leave in cashment leave in cashment अच्छा एक मिनट leave in cashment के लिए एक कहानी है सर सर यह तो जॉब में अगर retire हो जाता तो यह exempt होता अभी यह exempt नहीं होगा सर leave in cashment तो यह पूरा 10,000 क्या हो जाएगा taxable इसके बाद देखो he received a salary for the month of April 2024 in advance अच्छा on 31st March 2024 तो April की salary March में received किया also received an area salary for the month of March 2023 on the same day तो March की salary भी received किया तो सर यह जो March की salary यह तो सर 22, 23 में on the basis of due or receive whichever is earlier उस basis में taxable हो गई होगी हमारा previous year 23, 24 है सर तो 23, 24 में तो सर यह जो advance में एक मेने की salary लिया यह taxable है न सर इसको क्या लिख लो मैं advance salary सर 40,000 क्योंकि उसकी salary बाद में 40,000 थी उसके बाद दिया हुआ है सर entry accommodation के बारे में दिया हुआ है मैंने student को मेशा बोला है सर यह last में निकाला करो क्योंकि इसमें कई सारे जोल होते है सर इसी में सब दुनियादारी होती ही सर उसको निकालेंगे बाद में the employer also spent 50,000 on the refresher course for upgrading राधे skill मैं सर राधे skill तो सर यह employer ने करचा किया तो इसका salary का तो पाठ हुआ ही नहीं इसका कुछ करना ही नहीं है आपको अगला दूरिंग दा प्रिवियस एर इस wife also admitted in a notified hospital for treatment of her kidney disease notified hospital है न सर वाइप है इसका भी कुछ नहीं करना है तो बचा क्या रेंट्री अकॉमडेशन ही तो बचा चलो इसकी मैनत करते हैं यह बहुत अच्छा point है अगली दिया है मतलब आपको पता है 40 लेक से राता की population है तो सर अब्वियस ही बात है 10% लेना है इस हाउस इस ओन बाइस एम्प्लॉयर इस हाउस इस ओन बाइस एम्प्लॉयर घर किसका एम्प्लॉयर कर सर यहाँ रटना तो 10% of salary during the previous year 1920 the perquisite value of such rentry accommodation valued was 39,000 1920 में इसकी value 39,000 थी तो सर अपने एक बात सीखे थे यह CII का use करना सीखे थे सर कि सर 39,000 यह थी value सर 19,20 में उस ताइम का CII कितना है 289 into सर करेंट प्रिवियस यहर कितना है सर 348 तो यह कितना आ रहा है एक बार यह करते है 39,000 divided by 289 अब यह 39,000 divided by 289 into 348 इस गरबड गरदी है क्या 39,000 अरे यह into 348 divided by 240 sorry 289 तो यह आ रहा है सर 49 एस सरी 46 आ रहा है अब यह रवड का है अब यह चिक तो यह आ रहा है सर 46 962 round figure कर लिए सर मैंने 46962 मतलब इससे ज़्यादा आपका rentry accommodation current previous year में नहीं होना चीए अब अपन 10% of salary निकाल के दिखते हैं तो हमें और समझ आएगा सर अच्छा जब 10% of salary लूँगा तो salary में basic लूँगा DA 54% लूँगा जो 30% निकाला हो उसका भी 54% लूँगा leave in cashment लूँगा सर all monetary benefits आता है सर all taxable monetary benefits आता है तो यह आएगा और उसकी salary भी आएगी तो करना पड़ेगा सर यह तो निकालना पड़ेगा 10% of salary में basic तो आ जाएगा सर 4,30,000 DA 1,29,000 है इसका भी 54% आएगा सर 696660 प्लस 10,000 leave in cashment का आएगा सर प्लस 40,000 सर चीक है यह all taxable monetary benefits है तो इसको add कर लेते हैं 4,30,000 प्लस 10,000 प्लस 40,000 और कुछ छूट तो नहीं किया मेरे से और कुछ तो मैंने नहीं छोड़ा फोड़ा तो नहीं कुछ एक मिनट इसमें कुश्चन में आगे भी बात ले दी हूँ यह देखो the employer also provided him with the facility of gardener to maintain this house तो सर यह salary of the gardener दिया हुए सर यह तो अलग से है ऐसे ही taxable है सर gardener की facility gardener 12,000 1,000 पर मन्त है gardener वैसे ही taxable है gardener के अलाबा क्या दिया हुए सर furniture and appliances provided with the house दिया हुए सर 1,1 2020 को provide किया सर तो current year में तो 1,50,000 उसका 10% furniture यह भी लिखी लेते हैं इसमें क्या दिखाते है furniture आजाएगा 15,000 उसके बाद सर electricity bill वगरा पे किया है electricity bill 48,000 क्योंकि 4,000 पर मन्त है और कुछ दिया हुए क्या ना इतना ही दिया हुए तो सर मैंने जब salary add करी तो यह आ रहा है सर इंको इस कॉलर कलर से लिख लिख लेता हूँ 5496660 इतना रहा है इसका 10% और आपने कितना निकाला था 46962 46962 दोनों में whichever is lower क्योंकि सर इससे ज़्यादा amount तो हो ही नहीं सकता इससे ज़्यादा तो ही नहीं सकता तो 46962 ये बड़ा प्यारा सा point लगा मुझे इस पूरे salary question का यही एक अच्छा point लगा मुझे जो student यहाँ पर गरबर कर सकता है mistake हो सकती है बाकी तो मेरे को ऐसा नहीं लगता कोई point है जहाँ पर mistake होनी चाहिए बाकी सब point तो easy है simple है कोई typical वाला point है नहीं कुछ छोड़ा तो नहीं मैंने ना देख लेते भाई बदे चलब बवाल हो जाएगा कोई point छोड़ दिया हूँगा तो डेली की कहानी है तो 10% लेते ले ले लिया मैंने यह ले लिया पनीचर वगर ले लिया ठीक है ओके यह हो गया सब तो अब इसको अपनका करेंगे तो सर हमारा क्या आ जाएगा gross salary आ जाएगा gross salary देखो सब अब इसको add करके check कर लेते gross salary कितनी आ रही है वो लेक 30,000 प्लस वन लेक 29,000 प्लस 10,000 प्लस 40,000 प्लस 46962 अरे 46962 प्लस 12,000 प्लस 15,000 प्लस 48,000 यह आ रहे है सर्च 73730 962 और इसमें standard deduction माइनस कर लेना 50,000 की ठीक है तो यह आ जाएगा minus 50,000 तो यह रहे है 680962 यह income from salary अब इसमें एक point ऐसा है जहां पर मुझे ऐसा लगता है कि institute का treatment change हो सकता है एक point रेंट्री अक्मडेशन में क्या treatment change हो सकता है हो सकता है हो सकता है institute अगर रेंट्री अक्मडेशन old rate से निकाले old rate से तो उस case में यहां पर ना वो 15% ले लेगी क्योंकि डेली जाला case old rate में 15% था यह एक point है जहां पर मुझे लगता है institute के assumption पर आंसर वेरी कर सकता है बाकी तो मुझे ऐसे लगते हैं बाकी तो simple था जो मैंने आपको निकाल के बताया है यह ऐसे ही निकलेगा और next question में move करते है और next question में पहले नीचे पढ़ते है क्या होले sir compute the capital gain for the assessment year 24-25 if Mr. Raj exercise the option of shifting out of the default taxation or normal provision follow करता है Mr. Raj a resident individual age 69 years sold an urban agriculture land for 75 lakh बज़ गया to Mr. Whipul on December 15, 2023 when the stamp duty value of the agriculture land was 95 lakh however the agreement to sale the agriculture land was entered on 15th July 2023 and Mr. Whipul give 4 lakh as an advance through IMPs wow thank you so jis din sir यह तो online payment से किया है very nice जिस दिन यह agreement हुए उस दिन कि stamp duty value किती थी sir 85 lakh मैंने आपको simple एक बात सिखाय थी sir sale consideration plus 10% sale consideration कितना है sir 75 lakh plus करो 10% तो यह कितना आ जाएगा 75 lakh plus 10% यह 82.5 आ रहा है sir क्या stamp duty value जितनी हमारी 85 है क्या इसके बीट में पॉल करती है नई sir क्या इससे ज्यादा है yes sir क्या stamp duty value 85 वही मेरा सेल consideration हो जाएगा yes चलो एक चीज़ तो मिल गई Mr. Raj paid 1% of the sale consideration as a commission to the broker तो 1% किसका निकलेगा यह 75 lakh का निकलेगा इसको भी solve भी कर लेते हैं ज्यादा बेठर है एक page add कर लेते हैं और यहाँ पर लिखते हैं यह सेल consideration 85 lakh माइनस एक्सपेंस कितना वन परसेंट था 75 लग का वन परसेंट 75 थाउसेंड माइनस कर लो 85 लैक से तो यह आ जाएगा 84,25,000 net sale consideration माइनस index cost of acquisition वो तो देखना पढ़ेगा पढ़ना पढ़ेगा इसमें न 1037 की भी exemption नहीं मिलेगी सर क्यों नहीं मिलेगी पता है reason sir compulsory acquire नहीं क्या urban agriculture land बेचा है compulsory acquire होता न तो भी exemption आ जाती बच गए बहुत सारी चीजे चेंज हो गई सर तो इसमें तो indexation करना पढ़ेगा तो भाई 10,85,000 और पर्चेस कब किया है 2002,300 का आपको NCI सब्स 1 यह यह question मुझे as compared अभी तक जितना भी मनाया tax में यह मुझे तो easy लगा 1085,000 into 348 divided by 105 मेरे साब से student से इस question में तो गलती नहीं होनी छी यह 359,000 थरीफाइफ लेक 96,000 यह अपन माइनस कर लेंगे माइनस कर लो 84,25,000 से तो यह आ रहा है 48,29,000 चीक है और कुछ है question में बढ़ते आगे Mr. Raj purchased another agriculture land in rural area in 1st January 2024 for 40,00,00 अच्छा rural agriculture land करी जाए सथ तो मतलब यह 54B की exemption claim करना चाहता है सथ and this land was sold by him अच्छा rural agriculture land this land was sold by him on March 12,2024 for 45,00,00 अब यह जो rural agriculture land है इसको बेज भी दिये अब sir हमने पढ़ा था कि जो lock-in period है वो lock-in period के अंदर बेजते हैं तो उस case में जो capital gain पहले exempt हुआ था वो अब taxable हो जाएगा तो पहले तो आप 40,00 की exemption ले लो 54B में तो यह आजाएगा sir 8,29,000 यह आपका long term capital gain taxable है उसके बाद कल के दिन जब आप यह 40 लेंड को 45,00,000 में बेच हो गए तो एक मसत वाली बात बता हूँ sir यह रूरल अग्रिकल्चर लेंड है एक्जम्ट है capital S.E.T. नहीं होता sir तो taxability की तो बात ही नहीं आएगी 5,00,000 पे बात यह है sir की यह जो पूरल अग्रिकल्चर लेंड की आप एक्जम्ट लिये थे तो जो एक्जम्ट आपको पहले मिली थी वह एक्जम्ट विड्रौ हो जाएगी sir क्योंकि आपने lock-in period के पहले बेच दिया sir अई बात समझ तो यह कुशन तो simple था यह मैंने आपको solve करके बता है है simple है sir question आओ next question दिखते है देगा question number fourth पहले नीचे आके पढ़ लो क्या बोल रहा है नीचे आके पढ़ लो देखो आँगे question यह रहा compute the total income of Mr. Suraj, Megha, Mrs. Megha and Mr. Dev for the assessment year 24-25 assuming that Suraj has decided to pay tax under default tax regime under 115 BAC whereas Megha and Dev has opted out of the default tax regime briefly explain the reason for treatment of each item बाप रे बाप कुछ ज्यादा नहीं होने वाल है sir this question में sir 6 marks के साफ से तो बहुत लें दिए Mr. Suraj 8 39 years and his wife Megha 35 years and minor son Dev 12 years provide the following detail of their income and losses for the previous year 23-24 Suraj 115 BAC ले रहा है ठीक है और बाकि जो दोने है Megha और 115 BAC नहीं ले रहे है और देव भी 115 BAC नहीं ले रहा है ठीक है इंदोनों के लिए normal provision चलेंगे चलो पड़ते हैं salary received as a partner from a partnership firm 6,15,000 he is a working partner in the firm and the salary is as per the limit prescribed under 40 B तो यह इसकी हो गई PGBP की income सर सेक्षन तो यह खोदी बता दिया है सर इंकम और loss from the house property brought forward loss from house property दिया हुआ है सर यह brought forward loss है यह सिर्फ IHP से ही adjust होता है तो IHP की income दिखे की तो adjust करेंगे otherwise इसको carry forward कर देंगे current year loss from house B let out है 2,30,000 सर current year में loss है house property में बट दिक्कत यह सर यह बंदा 115 BAC लिए तो 115 BAC के case में house property का जो loss होता है वो दूसरी head की income से adjust नहीं होता तो यह हो जाएगा carry forward अगर हा carry forward हो जाएगा सर मतलब अगर IHP की income दिखे तो ठीक नहीं तो यह दोनों carry forward होने वाले है सर इंट्रेस्ट रिसीव डॉन अनांस compensation टू लाक रुपीस ठीक है इट रिलेट ट्रांसवर पीस और प्लान इन फानिशल यह 18-19 out of the above 35,000 related to 23-24 उससे कोई परखनी परता सर इंट्रेस्ट रनांस compensation मिला इसमें 50% expense चला हो जाता है मतलब 1 lakh taxable है तो यह 6 lakh पता चल गया 1 lakh यह पता चल गया हो यह IOS की income है याद रखना उसके बाद है सर गेप प्रों grandfather यंगर सिस्टर grandfather यंगर सिस्टर सर यह तो रिलेटिब में भी नहीं आते है यह भी IOS में taxable है सर डिविडेंड और इक्विटी शेर ओपर डमेस्टिक कंपनी यह भी taxable है सर IOS में इन 1st December 2023 Mr. Suraj receive 75 lakh as maturity proceed from his life insurance policy which was taken on 1st May 2012 2012 में 2012 में 2012 में लिया है सर eligible LIP और triple E LIP का जो concept पढ़ें वोपन अलग जगा पढ़ें सर उसकी applicability 1 4 2023 से होती है यह तो 2012 की कहानी है सर तो सर इससे 10% premium check कर लो सर 6,50,000 होता है यह तो 6,00,000 की premium है तो यह जितना maturity proceed मिला है यह exempt है कोई दिक्कत ही नहीं है सर चिक अगला देखो current year loss from business she carried on this business with the funds from Mr. Suraj gifted to her तो यह वाला जो loss है क्या यह loss sir club हो जाएगा yes sir यह club हो जाएगा किसमें सर उसके husband में और यह जो उसकी PGP की income है न सर इस PGP की income से adjust हो जाएगा loss ठीक है बिजनस का loss है न सर तो यह business का loss आपका adjust हो जाएगा सर यह PGP की 6,15,000 की income से आप चाहो तो इसको आई यूस की income से भी adjust कर सकते हो आई यूस में भी तापके पास income पढ़ी हो यह sir 1,00,000 रुपीज तो वह भी adjust कर सकते हो तो practically sir इसकी income है 6,15,000 प्लस आई यूस की income 1,00,000 प्लस और भी एक income है 1,25,000 और को income dividend की income है 50,000 इसमें वाइब तो इसकी income husband की income total income आ रहे है 8,90,000 और इसमें वाइब का adjust हो जाएगा 8,10,000 चीक है तो husband की income बच जाएगी 80,000 चीक है आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं मिस्स मेगा पर्चेज आउस प्रोपरटी फ्रॉम हर स्त्रीदन और गिफ्टेट थे सेम तो हर माइनर सायन मिस्टर देव आउट अउट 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 अफिक्शन ओ माइगाड यह तो सेक्शन 27 वाली बात है सर आई एच पी वाली बात है सर जहां पर सर आप स्पाउस हो और आपने माइनर चाहिल को कोई गिफ्ट दिया है विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन आउट अउट अप लैंचल लवल अफिक्शन तो उस केस में उस घर से जो इंकम होती है वो सर क्या होता है जो जो सपाउस होता है उसके हाथ में टेक्स होती है तो मिदा क्या हाथ में टेक्स हこれ होगी कि या मार्के वल्लॉब है मार्केट वेल् imagen दाथесте ट्रांफ वस 57 लैक इससे चाहिक हमें कोई मतलब नहीं हैसर rent receive from the house house property from Miss mega 35,000 यह तो 35,000 into 12 35,000 into 12 4,20,000 minus 30% minus 30% so यह आरह सर 2,94,000 यह वाली income club हो जाएगी Miss mega क्या आगी में ठीक है अच्छा 1500 की basic exemption limit नहीं में लेगी सर क्योंकि ओव्यसी बात है यह वनशीप पाला section है clubbing में होता है 1500 बच्चों के case में तो यह 2,94 ताओसन मेगा क्यात नहीं कि income हो जाएगी सर देव क्यात कि तो कोई income ही नहीं सर तो यह तो simple यह question इतना typical नहीं था में को लगा नहीं इस question में कोई student फसा होगा और आम से बन गया होगा यह question और next question दिखते हैं answer the following vegetable limited find its return of income for the financial year 2324 on 15th December 2023 अच्छा यह तो due date के बाद फाइल किये sir on 2nd january the accountant of the vegetable realized that he had forgotten to claim the genuine business expenditure amounted to rupees 15 lakh he want to file revised return to claim such expenditure as the assessment is not completed नहीं कर सकता sir sir last date होती है 31st December 2023 इसके बाद sir यह claim नहीं कर पाएगा will revise return भी पाइल करने की last date है उसके बाद नहीं कर सकता हूं अगला देखो महेंडरा resident individual age 45 years earned a salary of 2 crore for during the financial year 2324 he is also earned a dividend from unlisted shares amounted to rupees 4 lakh he wanted to file his return of income for the assessment year 2425 through a tax return preparer sir tax return preparer sir यह return file कर सकता है इसको कोई लिकत नहीं है sir क्योंकि sir इसकी income बले 2 crore है बट salary से income है sir tax return preparer से वो लोग मीरा सकते हैं जो लोग company वाले लोग होते हैं जिन पर tax audit वाली बाते होती हैं इस बंदे के पर tax audit के implications नहीं है तो यह बंदा tax return preparer से return file कर सकता है और मैं एक और question है sir देखो यह question जो है यह updated return का question है बहुत प्यारा question है इसको ध्यान दो देखो पहले नीचे पढ़ लिते हैं question क्या बोलें she approaches you to file updated return under section 139 8a updated return 16 5 2024 you are required to prepare a suggestion to be given to her in this respect your suggestion should include the financial respect also like payment of tax briefly outline the relevant provision of the income tax act तो आपको यह भी बताना है कि sir अगर updated return file करते है तो उसका tax किता मंतर रानी एन इंडियन रसिडेंट ऐस 34 यह डिड नॉट फाइल return of income for the assessment year 21, 22, 22, 23, 23, 24 चाँ शी गिव तर फॉलिंग इंफॉमिशन रिगार्डिंग इच ओफ दा असेस्मेंट इयर तो sir updated return अपन दो साल तक डाल सकते हैं जिस साल assessment year complete हो है उससे दो साल तक तो इसका डाल सकते हो sir आप 31 मार्ट 24 और आप तो sir date ही जो बोल रहे हो वो date 16 में की है तो इस साल की तो कहानी खता updated return इस साल का नहीं हो सकता इस साल की last date है sir 31st March 2025 इस साल की updated return जा सकती sir इस साल में कोई दिक्कत नहीं है बड़ बात यह सर देखो टेक्स पेवल किता है इसका 5,60,000 तो बेसिकली अगर आप ध्यान दो तो इसका refund मन रहे है सर और अगर refund की कहानी तो हम एक बात सीख के आए था सर अगर refund है या आप लॉस आपका बढ़ रहे है तो उन सब किसी में आप updated return नहीं कर सकते तो इस साल का time period तो है पाइल करने का बट फिर भी नहीं कर पाऊगे और इस साल की last date है sir 31st March 2026 तक updated return पाइल कर सकते सर तो इस साल तो आप सही time period में भी हो सब चीज सही है तो updated return कैसे होगा सर इसका टेक्स पे बल सिक्सलेक 30 ताउस प्लस 90 ताउसंड का interest प्लस अब यहां पर तो दिया नहीं है sir यहां तो दिया नहीं है नहीं तो लेट फी भी तो है sir लेट फी की कहानी plus 25% additional tax भी देना पड़ेगा क्योंकि आपने 12 months के अंदर tax पे करने की बात की तो 3,30,000 plus 90,000 और 25% और add करोगे sir tax 25% और add करोगे और उसके बाद आपका final tax आएगा चिक है तो यह question तो बहुत प्यारा question है updated return का एक student को इसको देखके जाना अच्छी है मेरे साब से student इस question को देखके जाएगा तो उसकी मैंने आपका income tax वाला part पूरा solve करा है I hope आपके clear होंगे doubts कोई doubts होगा तो हम फिर भी discuss कर सकते might be possible answer vary कर सकता है assumption के basis में बाकि आपको सब चीजे समझ आई होगी I hope so चिक है तो इसे friends तक share करना like करना और मैं आप लोगों के लिए GST का भी सर एक ऐसे ही वीडियो answers का upload कर दूँगा चिक है चाल थैंक्यू प्रेंट्स